तो आज की स्टेशन में पढ़ेंगे मैथर और प्रिपेशन और अपने पड़ा था तो आज हम प्रिपेशन ही पढ़ेंगे अल्किल आइट्स का अल्कोवल से चली स्टाट करते हैं आज का स्टेशन अज आज क्यासी आज की साथ आज क्यासी 여기까지 स्टेशन ऑ्रिपेर यूसार思 आज की स्टेशन में पूरिपया अल्किल आएट्स आज करते हैं आज की सीओ कि अरनी आज ड्कोव टियर न्लाड्स स्टेशन है तो आज की парикophone का स्टेशन ही की आजिए क्या की सिग मैं को स्टेशन इ एल्कोहल मैं इसको दर यह एक्षिन फॉर्मिट में लिख दू तो वेन एल्कोहल मतलब आर ओ एच इज डियाट्स विद पीसी एल फाइल तो बनेगा क्या आर सी एल ठीक है मतलब यहां पर क्या हमने परा था निक्लियो फिलिक्स सब्सेशिशन रियक्षिन मतलब यहां से माइनस हट गया निक्लियो फाइल और यहां से क्या आगया एक सी एल यहां पर जुड़ गया तो आर सी एल बनेगा है अब इसका मैंकरिजम अगर देखें कि यह मतलब यह एक्षिन होता कैसे है यहां में क्या है आर ओ एच तो मैं इसको एसे लिए देता हूं एक एल्कोहल ह कैसे हम इसके रेक्षिन्स को प्रोड़क्त को लिख सकते हैं आर ओ एच प्लस किसके साथ देखिसें करा रहे हैँ पीजलफाइब पीजल फाइब में कितने क्लोरीन है एक दो एक यहां में एक तीन चार और एक और हो गया है बसक्रटेड वाइन पीजिए अब आर में आप दूसरा क्या बनाएगा hydrogen कहा हमें जाएगा HCl के पास तो एक हमें क्या मिल गया nucleophilic substitution दूसरा क्या बन गया HCl अब दीगे फास्पुरस का यहां में दो बैलनसी कम होगा एक कलोरी नियास निकल गया एक कलोरी यहां से निकल गया और oxygen का भी दो कम होगया यह oxygen किसे जुड़ेगा पास्पुरस से क्या बन जाएगा तो third product यहां जो बनेगा byproduct POCl3 तो हम आसानी से इसको ऐसे लेख सकते हैं इस selection का यह सौट करते हैं तो ROH को भी अल्कॉल लिजए PCL5 से डेक्ट कराएगे तो हमें क्या बनेगा निकलो फिलेक्स का सिचेशन OH अटा देना उसकी जगह पे CL आजाएगा बाकि नमबर ओप कार्बन पे कोई पर नहीं पुड़ेगा और byproduct लिकने के लिए तो PCL5 फिलेक सकते हैं RCL निकाल देंगे HCL and then यह जैसे अब एक्जामपल कुछ भी ले लीजे तो जहां भी PCL5 आएगा OH डाके हमें तो अब चाहाँ एक कार्बन हो जैसे सबसे सिंफ़ाल जैसे CS3 CS2 OH यहां मैं हमें लिख देगा PCL5 तो हम क्या करेंगे अब सीधा सीधा लिख सकते हैं CS3 CS2 CL अब इसी को अगर महाली जै अईसे लिख देगा यहां भी OH लगा दे यहां भी CS3 लगा दे मतलब प्रोपेनल अब अगर यहां PCL5 लिख देगा तो भी no problem हम क्या करेंगे OH की जैगा PCL बागी आइजटेच तो रेक्शन भी PCL5 PCL5 पाने से यहां भी PCL5 आइगा OH की जैगा पहिमी क्या लगाना है CL नाई प्रोटक्ट की आपनेगा POCL3 प्लस SCL ठीक है इंपोर्टन पॉइंट यहां पे इस मैथर्ट गनाट बी उस पार दी प्रोपेशन अब ब्रोमाइड और आलोड़ाइट सिन्स PBR5 और PI5 आर नोट इस्टेबल यह रेक्शन हमें सिर्फ किसके साथ मिलेगा PCL5 पे साथी बिलेगा पास्पोरास पेंटा ग्लॉराइट ठीक है PBR5 और PI5 पास्पोरास पेंटा प्रोमाइड और पास्पोरास पेंटा आड़ाइट साथ इस्टेबल तो हमें समझ जाना है कि यह PBR3 है, P plus I2 लिखा है, तो हमें समझ जाना है कि हम P I3 की बाद कर रहे हैं, तो यहां भी वही अल्कॉल है, PCL3 है, निक्लोफिलिक सब्सिचुशन है, आपको क्या देखाई दे रहा है, कि यहां से OS अटेगा, और इसमें से XL आएगा, अगर ब्रोमीन लिखा है, तो यहा आपको PBR3, हम क्या करेंगे, बस OS अटाएंगे, उसकी जगह पे, वियार, अगर यहीं पर हमें मालीजे कोई अल्कॉल दे दिया, और यहां में क्या लिखते है, फास्पोरस प्लस I2, जैनली रेट फास्पोरस होता है, और इन दोनों का रियेक्शन होगा, तो हम क्या लिख आप इसका भाइप्रोड़ेट्ट किया बनेगा, क्योंकि कम्प्लेट फॉलिक रियक्शन अगर हमें करना है, तो हमें ज़नली भाइप्रोड़क्ट भी लिखना है, उसको समझने के लिए मैं इसको ऐसे देख देता हूँ, इस रेक्शन को याद रखने के लिए आर ओ एक एक बार और दिखते हैं और वह एक बार और दिखते जी मतलब त्री मोंस अब आरे इसके साथ रेशन करा रहा है पी सी यह फाइट तो एक डो इस वरी पी से ल त्री त्री तिक है अब मैं सुचें क्या मनेगा आप यहां से यह करते हैं यह पॉंड को तोड़ दीजिए और इ त्री एक फासफॉरस आ गया कितने अक्सिजन आ गये पर इसका नाम है फासपॉर रिपर्दाव से और यहां का आप यह बनेगा ज़्यान का और यहां का सील जोड़ जाएगा ति यह बन गया आ मतलब 3 mores of already plus 3 कि अबिझे इस द्रीपर त्री आएगा तो आएगा तो आसे इस्टी प्यों थ्री बागी यहां फे क्लोरी ने तो entire अब ए पिक आइए तो सीर दिए आए इस है कि अपर से पी सिल फाइब के साद बनता है पी सिल तरी के साथ एक्षिए आधी यह देंक्त हुआ कर साथ आइनक्षिए करें पयांद गिंचीर के साहँ गेंच्छि dueकीशन फॉछ नहीं विरिस इंटिबâte др दção आ ऐक्षिए करें अंचेज ट्शेक्षराई हुआर टो फॉछ डीटिग एल्कोहल की बात करें यह हमें कुशिंस यहां से मिलता है तो नोटब्लाउट थ्री ड्रिग्री एल्कोहल सब से कम अध्यार यहां में तो यहां में यहां में नाम हमें मिलता है इसका नाम है इस इस नोन आज लूकास रियेजेंट इसको बोलते हैं लूकास रियेजेंट यह में अल्कॉल चेटर में भी मिलेगा तो इसके साथ प्रेक्षेन होगा तो नो प्रॉब्लम हमारा कॉंसेप्ट वे हैं कि ओए शटाना इसकी जगह पे छिपस से अल्कुल लाइस ऑट-जिरल नेता है इसली यह टार्बीटी यह आप हैंको मिलता है तो इसली रिक्तिविटी के बात करते हैं तो तो 3 दिगरी एल्कॉल तुरण्ट रियेक्टिविटी तो वाड़्स लिकॉस्ट्वा तो 3 डिग्री अल्कॉल मोस्स्ट टियेक्ट टेन में टेर्बिटी एपियर आएगा वन डिगरी अल्कोवल होता है रूम टैंप्रेशर पे रियक्ट नहीं करता है इसको हमें करना पड़ता है यह अल्कोवल का डिफ्रेंशेशन का अभी कि बात करेंगे तो सीधा सीधा आप और जटा दीजिए उसकी जगह पे सीएल डार दीजिए हो जाएगा तो इसके लिए लुकास रेजिन क्या होता है तो कॉंसल्टेट एसल इंप्रजिंस ओफ एड़िस जिंग लोगाई वेस की जगह पे सीएल आना है रेक्टिविटी का प दीजिए प्लाइट यहाँ बहुच्छा ऑप डिएट्स प्रीन क्लोडाइट तो इस रेक्षिन करना हमें डार दीजिए निए रिखलक्स करेंगे यहाँ भी निकलोफिलिक सब्सिट्टीशन के सकते है ओए अच अटेगा उसकी जगह पे सीएल आगया सुल्फ़र दाइट साइड गैस है और यह SCL गैस है ठीक है ना इस मेतोड इस प्रिफर्ड ओबर अधर मेतोड बिकाउज इस प्योर अलकाइल अलाइड सिंस SO2 and SCL are gases यह दोनों गैस होता है इसलिए यह बेस्ट मेतोड है अलकेल अलाइड बनाने का यह इसको प्रिफर करते हैं अधर मेतोड में तो जो में पीछे पढ़ा था SCL के साथ PCL5 के साथ या PCL3 के साथ ठीक है यहां में क्या दिका है इदिर आपको आर ओएज प्लस SOCl2 इसको अगर यहां पे इसका ब्रेक अप करें तो आर ओएज और यहां में क्या है सुल्फर डाय अक्साइड बन गया ठीक है सुल्फर डाय अक्साइड ऐस और यह क्लोरीना के यहां में ब्रेक है तो जब SOCl2 लिखा रहेगा तो इसको मोलते है टार्जिन रेक्शन थायोनिल क्लोडाइट ओएज की जगा पे सील लगते हैं तो इसको में बेटर कह सकते हैं समझने के लिए हैलोजन एक्स्चेंज डेक्शन तो वेन अलकेल अलाइट और ब्रॉमाइट रियाक्स विच्विच सोडियम आयोडाइड यह फिक्स है इसको में पकड़के रखना है तो सोडियम आडाइड जहां भी आपको के साथ मिलेगा तो हमें समझ जाना है कि वो प्लिंकिस्टीन रियक्शन है इन प्रजेंस ऑफ लेसी तो इल्ड एलकाइल आयोडाइड तो इस रेक्शन इन ओने प्लिंकिस्टीन रियक्शन यह में क्या है का नुवारिजन या पॉर दी प्रिपरेशन ऑफ एलकिल हैलाइड कि अगर हमें किसी chloride या bromide से iodide बनाना है basically यहां पर iodide लिखें तो ज्यादा अच्छा है iodide बनाना है तो हमें क्या करना है linkistin reaction को यूज करना है इसलिए इसका नाव देंगा halogen exchange तो rx and ai चलिए इसको समझने के लिए हमें क्या आएगा possibility नोड different ik isla taraf ये इसके पर प्लास है यहां प्लास आएगा यहां में मइनस आएगा हम क्या करेंगे आंप बंद करके इसको यहां docा देंगे यहां पर यूड़ ज़ुकर ढिआएगा तो कया देखा अपने इक्सचेंज हो गया तो जो हैलाइट पहले एलकिल के साथ था जो आयोडाइट पहले सोडियम के साथ था अब वो कामें चला गया आयोडाइट आगया एलकिल के पास और हैलाइट मतलब क्लोडाइट और प्रोमाइट यहां में X की जिगहां पर क्या आएगा क्लोडाइट और प्रोमाइट तो काम सब्सक्राइड इन पर्जेंस ऑफ एसी टोन तो नो प्राब्लम क्या करेंगे से स्टू सी यल की जगा पर इससे याद रखना है कि जब हमको कानवर्जन में आयोडाइड बनाना है तो हमें इस रेक्शिन को यूज करना है कारपन से मतलब नहीं है चेंज आए आपको वन इस चीज को ऑसे भी लिखरें कि यहां में डाल डिया यहां भी सीए इसको मथे तर्शी विल्टाइल भ्लॉमाइड अब आपको कहा है यहां में कि जगा नहीं मुएं गया लिए त्रीन स्टियों लिकाए थो हमें हैं नंबर अंब कार्बन में हमें कोई चेंजेश नहीं है या फिर करनल जैन अगर हमसे पूछिएगा आयोडाइट कैसे बनाना आपको लॉमाइट से या किसे पाइट से तो आपको यह । । । । । । यह से आपने अइच्छ मने आज वरिय भनाया उसी तरहे हापे शार्स रीक्शन। । । । । । । । ॥ । ॥ । ॡ Oo, beinilat's chloride or bromide reacts with metal fluorides like AGF, Silver Fluoride SBN2 F3, SuIF2 or SE2 have to give archive fluoride. So no doubt this reaction is used for only the preparation of fluoride Copac haben这 Vamos यहाँ भी क्या हैwe minus है and this is the thing about the plus and it is the thing about the यहां से रिकाल दीजे और यह बन जाएगा F plus A G X तो यहां पर यह स्वार्ट स्रेक्शन में क्या करना है हमें फ्लॉराइड बनाना है यहां यहां में यहां में अर्मैटिक को यूज नहीं करते हैं यहां पर यहां पर यूज करते हैं कि नेक्स्ट Hans-Leaker reaction तो अब यहां में कुशन यह है कि अगर हमें किसी acid से alkyl halide बनाना है तब हम क्या करेंगे तब उसके लिए नाम आता है Hans-Leaker reaction तो silver salt of acids react with chlorine or bromine in presence of carbon tetra chloride to give alkyl halide in this reaction carboxyl group is directly replaced by halo group यह इस reaction का importance है तो इसलिए यहां पर क्या है कि किसी COOS तो पहले हम यहां पर लिखते हैं अगर silver salt का है न यहां गया silver salt अब इसका reaction कराते हैं हम x2 the chlorine or bromine cup in the presence of carbon tetra chloride तो carbon tetra chloride के साथ इसका reaction कराएंगे तो यहां में क्या बन जाएगा और प्रिडीन भी ले सकते हैं तो यहां पर यह बनता है R x plus ag x मतल़ क्लोरीन ग्रोमी जो भी लेंगे and then CO2 तो इसका दो इसका दो इसका पर यहां पर यहां कि इसका टेक्शन टेक्स प्लेस वाया free radical यह रिचिन के से होता है वाया free radical and then most second point is used for the used for the step down conversion step down conversion मतलब अगर आप लियान दें यहां में क्या रिखा है R COOAG the silver salt of acid इसमें कितने carbon है R और एक यहां पर जो product बन रहा हो क्या रहा है R x मतलब इसमें से एक carbon यहां से निकल गया and removal of carbon dioxide is known as decarboxylation no doubt this x n को सिंप्रियम क्या बोलते हैं कि यह decarboxylation है और decarboxylation का मतलब का होता है descending of the series मतलब जिसमें number of carbon number of carbon decreases तो इसलिए अगर हम step down conversion करना है number of carbon अगर घटाना है decrease करना है this ending of this series में जाना है तब जिनीडियम सेलेक्शन को दिनूज करते हैं तो अब हमें इसका product लिखने क्लिक क्या है कि आपको silver salt offensive दिया रहेगा उसमें से एक CO2 हटा दिया silver को हटा दिया उसकी जगा पे halogen लगा दिया तो इसमें क्या है step down conversion मतलब number of carbon यहां से कमती हो जाएगा इसलिए जैसे simple example लेख और पॉर इसलिए त्री सी एस्टू सी ओओ अजी अब हमें यहां पे लिखते हैं जैस सपोस्पोस रोमें इंड प्रेजेंस उब सीचियल फॉर क्या बनाएंगे तो तो silver salt of acid in presence of hydrogen या रियेक्स विद्ध इंपरेजेंस और कारबन टेट्राइड ने क्लोराइड तो देखते ही इस समझाना यह है तो हंस्टिकर है तो हंस्टिकर में हमें क्या करना था आर आर की जग़ा पर क्या है और यहां से CO2 गया हो जाएगा क्या बन जाएगा आर की जाएगा क्या हो गया CS3 CH2 और इसकी जाए एक्स की जाए ब्रोमी दिया गया बी अब यह जो CO2 यह क्या निकल गया carbon dioxide silver जो निकल गया हूँ का में जाएगा है यह बन गया है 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 कि दूसरा चीज आप यह कभी कभी हमें यह नहीं रिखा रहाता है हमें एसीद दे देगा कोई आपको एसीद दे देगा और यहां में सिल्वर कोई साल्ट देदेगा इसका साल्ट बनाएंगे और आपको हैलोजन दिया रहेगा ब्रोमीन लिका रहेगा कार्बन टेट्रा फ्लॉराइट को यहां से नहीं रहेगा एसीद से दे देगा एसीद को पहले हम चेंज कर लेंगे इसल्वर साल्ट में और धेन और आगे का रेक्शिन देगे इसका तुम है लिए तो इसका तो मैंने लिए यह दिन प्रेस्ट्रीश तुसी ओ एजी तो हम क्या करेंगे यहां से टीक और अक बंद करते इस यह निगाल दीजे और इस बादी जो कार्बन बच गया वह आर आर है शेंश 3-3-3-2 इसलिए आर आर और पर आजया सियस्ट्री थी तो और यह ढम्र eerste को बलीए कि इसको आपको बलाग स्वीलवर सालट लेक्वी अ तो नायिट्र फिलवर नाइट्रिट यह सी ओ-ओ-च और पहले क्या बनेगा पहले acid से first इसका reaction होगा, यहां से क्या बन जाएगा silver salt of acid यहां में क्या जाएगा COO KG nitric acid निकल गया और अब इसका reaction कराएंगे second में भी R2 प्लस कारबर टेटर प्रोडाइट इस प्लाइट तो यह क्या बन जाएगा Hans-D का reaction Hans-D का reaction भी क्या करेंगे CO2 को निकाल देंगे क्या बन जाएगा R के जगह पे cyclohexane और halogen के जगह पे भी R तो अगर silver salt, silver इससे यहां पे लिखा है इसका मत्तब पर मैं समझ जाना है कि acid है पहले तो यहीं बन जाएगा silver salt of acid and then वो react करेगा इसका हो जाएगा C6H5 CS2CY पहले क्या बनाएगे यहां में क्या आएगा silver आजाएगा और फिर bromine कराएगे मतलब यह गायब करतेंगे तो सीथा सीथा R और उसके बाद chlorine या bromine C6H5 को हम ऐसे भी लिख सकते हैं जिसको हम बहते हैं benzene ring इसके बाद आगया CS2 और यहां में आगया इसका नाम है benzene bromide तो silver salt जब आएगा तो हमें समझा रहा है कि हम सब्सक्राइगा reaction है carbon यहां पर जो रिक्टेंट आपको दिया था और जो product बंद रहा है उसमें carbon कमा रहा है तो जो CO2 निकल जाता है उसी को बोलते हैं decalve oxidation तो इस reaction is used for the descending of the number of carbon कम करने के लिए हुँआ कि उसके लिए clear now note when silver salts of acid reacts with iodine अब अगर मालने जए iodine आएगा तब क्या होगा aster is the main product in place of alcohol तब यहां में हमें aster बनता है RCO this reaction is known as c-mone-d-d-d reaction तो यहां भी डिकल बाक्स लेचे रहा है but final product is main product is acetic तक अगर iodine लिखा रहेगा silver salt के साथ तब तो तो most important from diisodium salts क्योंकि हमें amine chapter में भी मिलेगा mostly nitro benzine और aninin के conversion होते हैं वो हम करते हैं via diisodium salt तो are obtained by treating aromatic ambience with nitrous acid upon decomposition by warming with cuprous chloride or bromide in presence of halogen acids filled aryl anise तो इस station को भोते हैं sandwire reaction या gutter modification दो नाम यहां से आता है पहले हम दिखते हैं कि diisodium salt क्या होता है तो benzine मतलब आप बना सकते हैं benzine ring C6H5 benzine ring बना दिया अब इसके ऊपर आता है N2 plus और C L minus तो आप यहां plus और minus निखते हैं क्योंकि यह salt है इसको बोलते हैं benzine इसका नाम हो गया diisodium chloride तेके इसको बोलते हैं benzine diisodium chloride अब यह बनता कैसा है तो aniline का aniline को nitrous acid के साथ reaction कराते हैं aniline का मतलब बैंजीन के उपर इसका nitrous acid HNO2 बट यह unstable होता है तो इसलिए इसको हम reaction में ही बनाते हैं NaNO2 plus SCL में लिखा रहता है generally 0 to 5 degree Celsius तो यह बन जाएगा इस reaction ही known as diazodication तो aniline से nitrogen benzine diazodium salt बनाना इसको मुझके diazodication अब इसको यहां से हम reaction कराते हैं हमें यहां पर दो तरह से लिख सकता है CuCl HCl लिखता है या इसको हम ऐसे भी लिख सकते है Cu2 Cl2 इसमें करते हैं कि यहां पर CuCl और HCl दोनों में common क्या है Cl तो जो common है वह हमको यहां पर आएगा इसको में बोलते है Cloramandine प्लस nitrogen यहां गैस के रूप में निकल जाता है तो यहां पर nitrogen जो होता है वह गैस के रूप में निकल जाता है अगर यह माल लिजें हमें यहां पर आपको question में यहां पर ऐसे लिखते है CuBr अबलिक HBr या Cu2Br तब क्या बनाएंगे हमने आपको क्या बोला है कि दोनों में जो कॉमा है यहां पर के साथ क्या है क्लोरीन है तो हमने क्या बनाएंगे ब्रोमीन आएगा तो क्या बनाएंगे क्लोरीन था तो क्लोरोवेंजीन ब्रोमीन था तो ब्रोमोवेंजीन आप क्या दिखाएंगे दोनों में कॉमन क्या है साथ क्या बनाएंगे साथ क्या बनाएंगे साथ क्या बनाएंगे क्या बनाएंगे साथ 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 क्या बनाएंगे यह से जुडते लिए लिए प्रप्टटल रएप गये के मीमराइज करना रहे शुक्राइज नियए के दो कि ऐता है तो कि यह मैं अमीन में भी पड़ ला है तो टू इन वन है आप यहां पड़े हैं यहां पड़े हैं यहां पर यहां प्लेर करते चल्ला है अब आपको यहां में काई जाए पोटेशियम आयोडाइट तोड़ा सा तब क्या बनाएंगे क्या पनाएंगे नवर आयडाइट तो इसी को अगर हमें आपे नौब तब क्या बनाएंगे तो पास रोएक आरिजन निकल जाएं यह भागि हुआ जोडा जाएगा यह रख2bf4 बन जाएगा फिर जब पूसको गरम करेंगे । सब्सकों करते हैं क्यों करेंगे यह फ्लोरी नहीं ठीक नहीं दो Chloro-benzene वो ड़ाजुनियम साल से हम Chloro-benzene बना सकते हैं एकर हम से माल जिए Convergen कुछता है तो CuCl, HCl लिख दिया यहां मिद्या गया Chloro-benzene Romo-benzene बनाना है तो क्या लेंगे? CuBr, HBr यह बन जाएगा Romo-benzene डिसको बोलते हैं Sandmeyer Reaction आयडो-benzene बनाना है तो Potassium Adide व्रागरम Chloro-benzene बनाना है तो HA Plus BF3 तो अब यह अलकील-ल-हाइट का इसका Synthetic Application Benzene Digelium Salt का Amine Septimum को मिलेगा यह इंपोर्टेंट है तो यह इंपोर्टेंट है तो यह इंपोर्टेंट है तो यह इंपोर्टेंट है आज हमने बढ़ा अलकोगल से कैसे बनाते हैं तेके नेजनियम साल्ट से कैसे अलकिलाइट बनाते हैं Flink-Stane Reaction बढ़ा तेके अंदेन Sunwire Reaction बढ़ा Most Important तेके तो इस वीडियो में एक ने ट्रॉपी के साथ तब तक कि लिए मस्तरी है सबस्तरी है